नमस्कार दोस्तों दोस्तों हींग यह कोई साधारण या गुम्नाम मसाला नहीं है भारती रसोयों में तो यह आसाने से मिल जाएगा इसे एक प्राचिन मसाले के रूप में भी जाना जाता है और यदि आप इतिहास के पन्नों को हंगाल कर देखेंगे तो हींग के कई आईरवेदिक उप्चार प्राप्त होंगे जिन से अनिकीनत रोग दूर भागाए जा सकते है हींग को किसी व्यंजर में शामिल करना भारती रसोयों में समान्य तोर पर देखा जाता है इसके लाबा कुछ आईरवेदिक उप्चारों के अनुसार इसे किसी एविशेश तेल में या फिर मिस्रण में मिलाकर श्रीर पर लगाना भी लाबकारी माना गया है हींग का अगला रूप है हींग का पानी जी हाँ अब इसे पीने के क्या-क्या लाब और निर्देश हैं आईए जानते हैं प्राचिन समय में हिंग को पानी में मिलाकर पीना एक गर्ब निरोधक उपचार माना जाता था इसके लावा इसे पेट के रोगों का इलाज करने के लिए भी उपयोग में लाय जाता था और आज भी यह सिलसिला जारी है हिंग का पेश्ट बना कर छाती और नाक के ऊपर और छिद्रों के पास लगाने से सरदी जुकाम दूर किया जा सकता है लेकिन हिंग के पानी को पीने के क्या लाभ होते हैं यह आप तभी जान सकेंगे जब आप इसे लगातार साथ दिनों तक पीएंगे साथ दिनों तक हिंग का पानी पीने से बॉड़ी में जो पहला बदलाव आता है वह है पाचन शक्ति का मजबूत होना हिंग के पानी से बॉड़ी में बनने वाली आशिड खत्म हो जाती है और पेट के कई रोग आने से पहले ही समाप्त हो जाते है हिंग का पानी मदुमे रोगियों के लिए रामबान इलाज है इसके लावा जिनके गुर्दे कमचूर हों उनके लिए भी हिंग का पानी एक बहतरीन घरी लूपचार है या धिरे धिरे गुर्दे को खराब करने वाले संक्रम को काट देता है और मुत्र मार्ग से बाहर कर देता है हिंग का पानी हड्डियों को भी मजबूत बनाता है इसके लावे से पीने से सांस समंधी विमारियों का अंत होता है रोजाना हिंग का पानी पीने से शरीर में पानी की कमी नहीं रहती है हिंग को एंटी ओक्सिडेंट माना जाता है तो इसके पानी को ग्रहन करने से शरीर के कई संक्रमों का खात्मा होता है और कमचोरी भी दूर होती है लेकिन ये सबी लाब तभी मिलेंगे जब लागातार 7 दिनों तक हिंग का पानी पिया जाए हिंग का पानी बनाने के लिए आपको एक गिलास पानी में आधा चमच हिंग डाल कर उसे गर्म कर लिजे और उसे गुन-गुना करके सुबह नास्ते के आदे घंटे या फिर एक घंटे के बाद इस पाने को ले सकते हैं दोस्तों साथ दिन तक जरूर इसे ले कर देखें और जो भी आपके श्रीज में बतलाव आए आप कमेंट्स कर हमें जरूर बताएं मुझे पूरी आशा है दोस्तों कि आपको ये वीडियो ये जानकारी अच्छी लगी होगी आप इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और परिबार के सदस्यों के साथ जरूर शेयर करें और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद